चलिए, हाँ बिल्कुल डेली क्लास हो रही है, डेली क्लास चल रही है। अब देखें सर, पॉलिटिकल थिंकर्स प्लेटो को हम आज समझने वाले हैं। प्यारे साथियों, यूनान का इलाका था, ठीक है। यूनान एक वो जगह है जिसने आधुनिक इस समाज को बहुत सारे विषय दिए हैं। बेसिकली यूनान और कह लीजिए Greece is the land of philosophy, दर्शन की वो जगह है। दर्शन मतलब दर्शन शास्त्र की। और you know that philosophy is the mother of all subject. दर्शन शास्त्र से ही Political Science निकला है, फिलोसफी से ही इकोनॉमिक्स आई, उसी से सोशियोलॉजी आई, उसी से सारे साइंसेज आए हैं। तो मेन जो सब्जेक्ट है वो फिलोसफी है, इसलिए हम उसको यूनान को ज्ञान की धरती भी कहते हैं। और ज्ञान का आधुनिक युग में ज्ञान का सूरज जो था वो यूनान से निकला था। अब प्लेटो महोदय कहाँ की उपज थे? यूनान की उपज थे, ग्रीस की उपज थे। तो प्लेटो कहाँ से थे? ग्रीस या फिर यूनान से ये हुआ करते थे। और जो प्लेटो थे, प्लेटो मतलब इनके जो बचपन का नाम था, प्लेटो के बचपन का नाम पता है आपको? एरिस्टोक्लीज। लिखिएगा इस नाम को। प्लेटो के बचपन का क्या नाम हो गया? प्लेटो के बचपन का नाम हो गया एरिस्टोक्लीज। एरिस्टोक्लीज जो थे, इनके क्या थे असल में, इनके कंधे बड़े चौड़े थे। ये जो थे ना, हाइट अच्छी थी, कंधे में बड़ा विस्तार था, इसलिए एरिस्टोक्लीज जो हुए, एरिस्टोक्लीज के गुरु, एरिस्टोक्लीज के गुरु का नाम पता है आप लोगों को? सुकरात। ये यानी जो सोक्रेटिस जिसको हम बोलते हैं, सुकरात जिसको बोलते हैं, सुकरात के शिष्य थे। और इन्होंने यहाँ पे इनके चौड़े कंधे होने की वजह से, कंधों में विस्तार होने की वजह से इनका नाम क्या पड़ा? प्लेटो। प्लेटो किस लिए पड़ा? चौड़े कंधों के कारण इनको क्या कहा गया? एरिस्टोक्लीज, प्लेटो कहा गया। बात समझ में आ रही है? अब यहां पे आप एक चीज देखें, आप लोग शेयर करेंगे। सबसे पहले देखो क्लास की रीच बहुत जबरदस्त होनी चाहिए और रात को 9 बजे वही एमसीक्यूज धमाकेदार लेके आने वाला हूं, तो आप लोग क्लास की रीच यार मतलब मैक्सिमम जानी चाहिए। जब मैं पढ़ाने आया हूं तो क्लास के Political Science तो हम एक तरफा गेम करते हैं। तो क्या कहानी समझ रहे हैं? पॉलिटिकल थिंकर है प्लेटो, यूनान से आते हैं, यूनान एक ज्ञान की धरती है। इनके गुरु का नाम सुकरात था। सुकरात जो थे वो बड़े विद्वान व्यक्ति थे, उनको जहर का प्याला देके मार दिया गया था, ये हमें पता ही है। अब यहां पे देखो, <clears throat> चौड़े कंधे की वजह से हमने ये बोली दिया, एरिस्टोक्लीज इनके बचपन का नाम आपको पता हो ही गया। प्यारे साथियों ध्यान से सुने, प्लेटो का अगर हम टाइम निकालने लगे तो ये ईसा पूर्व की सारी की सारी कहानियां हैं, ठीक है, यानी 428 टू 347, ठीक है। कब से कब तक रहे?
428 to 347, 328 to, 428 to 347 before Christ. ठीक है, बात को समझिएगा, 428 ईसा पूर्व में जन्म होता है और 347 ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हो जाती है। अब आप लोग सोचेंगे सर समय घटा कैसे? समय इसलिए घटा क्योंकि एडी और बीसी आप लोग समझते होंगे ना, एडी से पहले ये जीरो से पहले माइनस में डेट चलती है, तो अगर यहां पे डेट घट रही है इसका मतलब है कि हम ईसवी की तरफ आ रहे हैं। ये तो ये तो आप लोगों को पता ही है। तो 428 ईसा पूर्व से लेकर के 347 ईसा पूर्व का इनका समय था। अब आप लोग देखिए कि ये ईसा पूर्व का समय ज्ञान विज्ञान में गति हो रही थी, यूनान एक अलग, आपको पता ही, देखो बहुत सारी बातें मैं बहुत डिटेल डिस्कशन तो नहीं करूंगा, थोड़ा सा डेप्थ में जाके डिस्कशन कर दूंगा क्योंकि कम टाइम में हमको ज्यादा कंटेंट को कवर करना है, ठीक है ना। तो <clears throat> तनुश्री, तनुश्री डेट आपने गलत लिख दिया, 428 टू 347 आएगा डियर, 327 नहीं है ये 347 है, ठीक है, इसको काइंडली अपडेट कर लीजिएगा। अब ये कहानी प्लेटो के बारे में, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ब्रॉड इंफॉर्मेशन मैंने प्लेटो के बारे में आपको दे दी, इसका स्क्रीनशॉट एक बार ले लें, मैं साइड में हट रहा हूं, इसका स्क्रीनशॉट एक बार आप लें सभी लोग। Fast and sharing back to back रहे, सभी लोग जो नए लोग आ रहे हैं वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, ठीक है भाई। अब देखो कहानी क्या शुरू होती है। अच्छा एक बात और पूछे पूछ ली जाए तो, ये जो प्लेटो जो था, प्लेटो का, प्लेटो क्या था? प्लेटो वाज ए टाइटल या उपाधि। प्लेटो क्या था? उपाधि थी। प्लेटो एक, इसका नाम तो एरिस्टोक्लीस था, और प्लेटो की, एरिस्टोक्लीस को प्लेटो बोलने वाला शख्स कौन था? उसका अपना गुरु था सुकरात, ठीक है। तो प्लेटो ने उसको क्या, सुकरात ने उसको कहा प्लेटो, भैया चौड़े कंधे थे। प्यारे साथियों अब थोड़ा सा और विश्लेषण में उतरते हैं, क्या कुछ ऐसी परिस्थितियां रही कि उसने आपके चीजों को देखा, क्योंकि देखो कोई भी व्यक्ति या कोई भी इंसान जब दुनिया में जीता है, उसका नजरिया जो होता है, उसके सोचने का ढंग, उसके विचार करने का ढंग, उसके उठना बैठना बोलना, उसका तरीका, उसके संस्कार, सब चीजें उसकी परिस्थितियों पर निर्भर करती है। तो यूनान के जिस दौर से प्लेटो गुजर के बड़ा हुआ और उसके सामने जो घटनाएं हुई, उनने प्लेटो को बड़ा परेशान कर दिया। उसके मन में बहुत छवि, कुछ चीजों की इंप्रेशन बन गया। मान लीजिए किसी बच्चे के सामने कभी ऐसा हो कि वो किसी व्यक्ति को देख ले कि उस शेर ने उसका शिकार कर लिया, तो बचपन से उसके मन में भय बैठ जाएगा शेर को लेकर के कि शेर तो भैया, या किसी जगह से कोई किसी को गिरते हुए देख लेता है तो दोबारा वहां जाने में भय आता है, दोबारा हमें डर लगता है। तो वैसा ही कुछ क्या था, प्लेटो के मन में भी आ गई थी कुछ बातें, क्योंकि था कि आपने घटना सुनी होगी एथेंस के अंदर एक थर्टी टेरेंट्स में तीस आतताइयों का एक आक्रमण हुआ था, या फिर उसके गुरु सुकरात को जो है उसको प्याला, जहर का प्याला दे दिया गया था। तो अनैतिकताओं के माहौल को वो देख रहा था, इसलिए उसका विजन काफी कुछ चेंज हो गया था। अब देखिए हम क्या करते हैं, सबसे पहला टॉपिक लेते हैं, उसकी डिटेल तो हमने बता दी। पहला टॉपिक लेते हैं प्लेटो की रचनाएं। प्लेटो ने क्या-क्या लिखा, प्लेटो के कौन-कौन से टेक्स्ट थे, और इनको लेकर के आपको बता देता हूं कि बारह उसके इंपॉर्टेंट टेक्स्ट हैं, ट्वेल्व, लेकिन कुछ इंफॉर्मेशन जो आप लोगों को शायद पता नहीं है मैं वो दे रहा हूं, और आप लोग शेयर भी करेंगे, केयर भी करेंगे और लिखते भी चलेंगे। चलिए ध्यान से देखें सर, जो प्लेटो ने जो अपने टोटल टेक्स्ट लिखे हैं, ध्यान रहे ये माने गए हैं छत्तीस या अड़तीस, यानी टोटल उसने जितने ग्रंथ लिखे, जितनी रचनाएं लिखी, उनमें कुछ लोगों का, कुछ विद्वानों का मानना है कि उसने छत्तीस लिखी है, कुछ का मानना है कि उसने अड़तीस लिखी है। लेकिन ऑथेंटिक या फिर जो प्रामाणिक हैं, प्रामाणिक ग्रंथ जो माने गए हैं प्लेटो के, जो टोटल टेक्स्ट जो ऑथेंटिक माने गए हैं, द नंबर इज 28, अट्ठाईस ग्रंथ उसके माने गए हैं कि साहब ये जो है वो प्रामाणिक हैं। बिल्कुल ध्यान से रखिएगा, <clears throat> इसके जो भी टोटल टेक्स्ट रहे अट्ठाईस, इन अट्ठाईस टेक्स्ट को, बात को ध्यान से सुनेंगे, अट्ठाईस टेक्स्ट को, इन सारे प्रामाणिक ग्रंथों को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की प्रेस ने पब्लिश किया है। टोटल 28 के 28 ग्रंथों को टोटल का यदि अपन पेज निकाल लें तो 2662 यानी 2600 पेजेस, 2662 पृष्ठों में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने प्लेटो के 28 टेक्स्ट को ग्रीक लैंग्वेज में पब्लिश किया है। पेजेस हैं, भाषा याद रखेंगे, भाषा कौन सी है मित्रों, यूनानी भाषा में किया है। ठीक है, जो लोग हमारे प्लस पे पढ़ के आ रहे हैं वो थोड़ा सा इसमें और अपडेट कर लें। देखिएगा सुषमा कुमारी, ये यहीं पे चार बजे लाइव आते हैं ना, तो ये आपको पेज समझ में आ गए, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी समझ में आ गई, अट्ठाईस टेक्स्ट समझ में आ गए। अब बात यह है कि ये जो प्रामाणिक ग्रंथ आप लोगों को समझाए मैंने, इन, इन ग्रंथों के ऊपर काम किस शख्स ने किया था, इन ग्रंथों पे काम करने का जो श्रेय जाता है वो है बर्नेट। ठीक है, ये बर्नेट नामक विद्वान थे जिन्होंने प्लेटो के टोटल टेक्स्ट को राइट डाउन किया था, उनको लिख दिया था। अब बात आपको मैं समझा रहा हूं, अब थोड़ा देखिए, कॉन्सेप्ट एक चीज होती है, फैक्चुअल एक चीज होती है। हमारी क्लास की अच्छाई क्या है, कॉन्सेप्ट और फैक्ट्स को मिक्स करके चल रहे हैं। और यहां पे मैं माइंड में ये लेके चल रहा हूं कि इस क्लास का मोटिव ये है कि जो कमिंग एग्जाम आ रही है उसके लिए आपको शॉर्ट एंड स्वीट में बहुत बेहतरीन मैटर मिल जाए जिसको आप दिलो जान से पढ़ पाए। तो बर्नेट नामक विद्वान ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में दो हज़ार छह सौ बासठ पेजेस में यूनानी भाषा में प्लेटो के टोटल 36 या 38 ग्रंथों में से 28 को प्रामाणिक रूप से लिख दिया है। यहां तक की बात समझ में आ गई। अब इसकी जो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट हैं, इस, इसको लिख लिया होगा उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों ने, या आप कहते हो इसको थोड़ा सा मैं छोटा करके और यहां पे रख देता हूं, ठीक है ना। बाद में आप बोलेंगे तो इसको फिर से थोड़ा सा बड़ा भी कर लेंगे, थोड़ा सा आपको आसानी रह जाएगी। अब सही है। अब इसके इंपॉर्टेंट टेक्स्ट के प्रमुख ग्रंथ कौन कौन से हैं, इनको हमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। समृद्धि शर्मा प्लस पे क्लास ले रहा हूं, डेली प्लस पे क्लास शुरू हुई है आज से तो, ठीक है। अब आप देखें, ठीक है ना। अब देखो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट में से इंपॉर्टेंट टेक्स्ट आपको जो याद करने हैं वो बारह याद करने हैं, ट्वेल्व याद करने हैं। उनके नाम लिखना शुरू करो। सबसे पहले हम ए से लेकर के जेड तक चलेंगे, क्रोनोलॉजी में जो जो नाम आएंगे वो देखेंगे। सबसे पहला नाम आता है एपोलॉजी। क्या नाम आता है? एपोलॉजी। फर्स्ट एक टेक्स्ट है इसका एपोलॉजी। देखिए क्रमबद्ध तरीके से बढ़ रहे हैं। एपोलॉजी के बाद में ए बी, बी छोड़ दो, सी पे आ जाओ। सी पे आता है इसका Crito, C R I T O, C R I T O, Crito. बात समझ में आ रही है? Second text, text number three, apology हो गया। एपोलॉजी के बाद में क्रीटो हो गया। क्रीटो के बाद में आएगा आपका यूथिफ्रो। क्या नाम आएगा? यूथिफ्रो, यूथिफ्रो, ठीक है। Apology, Crito, Euthyphro. Text number four, ये नाम याद करना, बारह नाम बहुत बार पूछे जाते हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं, नाम आप लोगों को याद कर लेने हैं। यूथिफ्रो के बाद में आता है एक जॉर्जियस, ठीक है ना, जॉर्जियस, नाम याद करेंगे जॉर्जियस।
जॉर्जियस, ठीक है सर, जॉर्जियस हो गया। इसके बाद में मेनो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है, टेक्स्ट नंबर फाइव। तो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट के नाम देख रहे हैं, एपोलॉजी, क्रेटो, यूथेफ्रो, जॉर्जियस, मेनो। देखिए ये सवाल इंपॉर्टेंट इसलिए है, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन क्या देगा, which one of, which one is not the work of the Plato. Plato का निम्न में से कौन सा ग्रंथ नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट हम बारह के नाम लिख रहे हैं ना, इनके बाहर के नाम नहीं पूछता है, मेन मोस्ट पॉपुलर यही है। तो ये हमारे जॉर्जियस हो गया, मेनो हो गया। इसके बाद में <clears throat> ठीक है, इसको अब क्या करें, ये लीजिए, इसको छोटा कर देते हैं, ठीक है। वन टू थ्री फोर फाइव हो गया। नंबर सिक्स, सिक्स नंबर पे आ चुके हैं, देखो कहां तक आ गए, मेनो तक आ गए ना। अगला आता है प्रोटागोरस, ठीक है, दिखाई दे रहा है क्या आप लोगों को? If is it visible please do let me know. Clear दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है मेरे को बता दो यार, क्योंकि ज्यादा छोटा हो जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को। सिंपोजियम, प्रोटागोरस के बाद में सिंपोजियम हो गया। सिंपोजियम के बाद में अगर हम आगे बढ़ें तो फेडो, फेडो, ठीक है, प्रोटागोरस के बाद में कौन सा हो गया, फेडो हो गया। फेडो के बाद में जो सबसे पॉपुलर है नौ नंबर पे देखो, रिपब्लिक, रिपब्लिक, रिपब्लिक के बाद में दस नंबर, ग्यारह और बारह। रिपब्लिक के बाद में सोफिस्ट, पता ही है, रिपब्लिक हो गया, सोफिस्ट हो गया, सोफिस्ट के बाद में स्टेट्समैन एंड लॉज, Saran ma'am focus on your studies, ध्यान से सुनेंगे। पहली बुक अभी बिल्कुल बिल्कुल रिवीजन पे पूरा फोकस डालो, मैं जो बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनो। पहली बुक हो गई Apology, Crito, Euthyphro, Gorgias, Meno, Protagoras, Symposium, Phaedo, Republic, Sophist, Statesman and Laws. मेरे प्यारे साथियों, यहां से सवाल 101% NTA NET में, पिछले वाली स्लाइड जो थी ये देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट। प्लेटो की रचनाएं टोटल कितनी, प्रामाणिक कितनी, ऑक्सफोर्ड ने पब्लिश करी वो, लैंग्वेज कौन सी, पेज कितने और कौन राइटर था। देखो इसमें से कितने सवाल बनेंगे, माइंड वहीं लगाना है। टोटल सवाल हमारे को आने चाहिए, ठीक है। <clears throat> Phaedo Republic वाला समझ में आ गया, ठीक है सर। अब देखो ये तो हुए सर इनके मेन जो वर्क था उस तरीके से हमने इसको समझा है। यहां तक का समझ में आ गया, यहां तक का क्लियर है? क्लियर है? थम्स अप चाहिए भैया, क्लियर है तो थम्स अप चाहिए। हम्म, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। तो कितने तरीके से प्लेटो के बारे में जाना है, प्लेटो के पूरे टेक्स्ट देख लिए, प्लेटो ने क्या लिखा, कितना लिखा, कैसे लिखा, सब पता चल गया। उसकी टोटल बुक्स के नाम पता चल गए, किस तरीके से आगे बढ़ा वो लग गया। अब देखो हम बात करते हैं प्लेटो के स्टाइल और उसकी मेथड क्या था, ठीक है। स्टाइल एंड मेथड को अगर हिंदी में बोले तो चिंतन की पद्धति, ठीक है। प्लेटो के पद्धति कैसी हुआ करती थी, क्योंकि देखो यहां पे मैं बहुत ज्यादा बात नहीं कर रहा हूं, एकदम पिन पॉइंट चल रहा हूं गाइस। अभी हमारे को 50 प्लस तो क्लास ले जाओ यार, कितना क्या कर रहे हो बताओ, इतनी बढ़िया क्लास आपको दे रहे हैं, 50 प्लस क्लास नहीं ले जा रहे हो आप, ऐसे नहीं चलेगा ना। <clears throat> प्लेटो की स्टाइल क्या थी, किस तरीके से लिखता था, क्या उसकी विशेषताएं थी, किन चीजों को वो उठाता था, मतलब क्या उसकी रचनाओं की विशेष बात हुआ करती थी। तो सबसे पहला <clears throat> dialectical method, ये सब शब्द को याद कर लेना भाई। यानी डायलेक्टिज्म क्या होता है, कमेंट क्या है, ठीक है, द्वंद्वात्मक पद्धति। पहली कौन सी हो गई सर इसकी? ये द्वंद्वात्मक शैली में लिखा करता था। दूसरा इसका पैटर्न हुआ करता था हिस्टोरिक, मतलब ऐतिहासिक पद्धति। पहला द्वंद्वात्मक हो गया, दूसरा ऐतिहासिक हो गया, तीसरा पॉइंट अगर हम इसका मेन उठा करके लेके आते हैं तो वो हमारा हो गया एनालिटिकल, ठीक है, विश्लेषणात्मक। तीसरी पद्धति क्या हो गई? एनालिटिकल, डायलेक्टिकल, हिस्टोरिकल। अभी तीनों चारों को एक्सप्लेन करूंगा, पांचों को एक्सप्लेन करूंगा, डोंट वरी। सिर्फ अभी एक बार आप नोट्स बना लीजिए अपने, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नोट्स जो है वो मिल जाएंगे। और क्या होगा, इसका पीडीएफ हमारे जो ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है Unacademy UGC NET और Unacademy Political Science, वहां पे भी आपको इसके कंप्लीट नोट्स मिल जाएंगे। तो द्वंद्वात्मक, ऐतिहासिक, विश्लेषणात्मक, और विश्लेषणात्मक से मैं थोड़ा सा ऊपर उठूं तो सौद्देश्यात्मक यानी टेलियोलॉजिकल, उद्देश्यात्मक, सौद्देश्यात्मक हुआ करता था। और सबसे इंपॉर्टेंट जो उसकी बहुत फेमस रही है वो होती है डिडक्टिव मेथड, ठीक है। डिडक्टिव मेथड हो गया निगमनात्मक, डिडक्टिव मेथड निगमनात्मक, निगमनात्मक पद्धति। और एक छोटा सा और लिख लो यार, सिक्स नंबर का छोटा सा, वो छूटना नहीं चाहिए एग्जाम में, पता नहीं वही पूछे तो गड़बड़ हो जाएगी। दूसरा होता है एनालॉजिकल, एनालॉजिकल मतलब होता है सादृश्यात्मक। अब सर एंड मैम आप भी सोच रहे होंगे सर आज लिखा बहुत रहे हो, बार बार बोर्ड पे वर्क चल रहा है। यार देखो कंटेंट बहुत जरूरी होता है और यहां पे मैं वही कंटेंट आपको पेश करूंगा जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड होगा। तो एग्जाम ओरिएंटेड आप भी रहिए और टीचिंग ओरिएंटेड मुझे रखिए, तो बढ़िया सा थम्स अप और वीडियो पे लाइक हो जाए तो पढ़ने पढ़ाने दोनों का मजा आए। और सारे लोग एक प्रॉमिस करके जाएंगे, क्योंकि यहां जितने भी बच्चे हैं शाम को नौ बजे वाली क्लास में आप सबको आना है और इसी तरीके से एकदम फर्स्ट क्लास पढ़ते पढ़ते मजे करने हैं, ठीक है।
सर देखिए, इनके अंदर आपका डायलेक्टिक मेथड हो गया, हिस्टोरिकल हो गया, एनालॉजी आपके एनालिटिकल हो गया, टेलियोलॉजिकल हो गया, डिडक्टिव और एनालॉ-, आपके, अ, एनालॉजिकल। इन सारे पॉइंट्स को वन बाय वन चीजों को देखते हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, यहीं पे समझते हैं चीजों को किस तरीके से चीजें होती हैं। पहला देखिए, द्वंद्वात्मक होता क्या है। द्वंद्वात्मक असल में कहा जाता है दो विचारों की लड़ाई, ठीक है, दो विचारों का द्वंद्व, यानी एक पक्ष मौजूद है, उसके कटाक्ष के लिए दूसरा पक्ष लाया जाता है, दोनों के विवाद तर्क संगत होते हैं, तो उनमें से जो परिणाम निकलता है, यानी तार्किकता, वार्ता शैली, बातचीत, द्वंद्व होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई भी निर्णय को हम मान लें, हम द्वंद्व के आधार पर चलेंगे। तो डायलेक्शन का यहां का मेन मतलब समझिएगा कि इसमें वैचारिक द्वंद्वता के यानी दो विचारों को लाकर के और फिर तीसरा परिणाम निकाला जाता है, उसे ही द्वंद्वात्मक पद्धति कहते हैं, ठीक है, यही द्वंद्वात्मक पद्धति होती है। एक होता है हिस्टोरिकल और ऐतिहासिक। ऐतिहासिक क्या होता है, ये मैंने आ, उस दिन एक दो दिन पहले जो रात में क्लास ली थी नौ बजे, उसमें मैंने आपको यही समझाया था कि ऐतिहासवाद या हिस्टोरिज्म किसे कहते हैं, और यहां पे मैंने मार्क्स, प्लेटो और कांट, इन तीन के उदाहरण दिए थे। समझिएगा, ऐतिहासिकता क्या होती है कि लोग कोई वर्तमान का प्रेडिक्शन, समझिएगा, वर्तमान समय का प्रेडिक्शन जब हम भूतकाल के अनुभवों के आधार पे करने लगते हैं। बात समझ रहे हैं क्या? करंट में क्या हो रहा है, देखो पहले भी ऐसा हुआ था, फिर ऐसा हुआ था, तो अभी अगर वैसा हो रहा है, समझना, जैसे यहां x और यहां y, तो x के होने पे क्या हुआ था, y हुआ था। अगर वर्तमान में यहां x1 हो रहा है तो परिणाम इतिहासविद क्या बोलेंगे, इतिहासविद नहीं, ऐतिहासिक पद्धति वाले, हिस्टोरिस्टिक अप्रोच वाले लोग क्या बोलेंगे कि x1 हुआ है, पहले x के y हुआ था, तो साहब इस परिवर्तन के स्वरूप परिणाम होगा y1। बात समझ में आ गई क्या? यानी बिल्कुल संवाद शैली होती है, देखिएगा संवाद शैली वही तो है। तो x का परिणाम क्या था भूतकाल में, ये तो हो गया पास्ट और ये है प्रेजेंट। तो फ्यूचर का जो अनुमान है वो पाश्चात्य पिछले अनुभवों के आधार पे, पास्ट एक्सपीरियंस के बेस पे हम निकालें। तो x से y आया था पहले, तो अभी x1 है तो हम क्या बोल देंगे, ये y1 होगा। बात समझ में आ रही है? इसे हम कहते हैं ऐतिहासिक पद्धति, ठीक है। निशा यही होगी, नौ, नौ बजे वाली क्लास जो है वो भी यही होने वाली है, यूट्यूब पर ही होगी, ठीक है। अगला होता है विश्लेषणात्मक, एनालिटिकल। एनालिटिकल तो आप समझते ही हैं, हर एक चीज का विश्लेषण कर देना, प्लस पक्ष विपक्ष का निर्णय करना और फिर आगे बढ़ जाना। सौद्देश्यात्मक, टेलियोलॉजिकल, किसी भी उद्देश्य के साथ में गति होगी।
निरुद्देश्य विचार नहीं, निरुद्देश्य कोई काम नहीं। जैसे आप पढ़ रहे हैं, आप यूट्यूब पे टाइम दे रहे हैं, वो इसलिए दे रहे हैं कि आपका पढ़ना आपका उद्देश्य है, आप पढ़ना चाहते हैं इसलिए आप पढ़ने को काम कर रहे हैं, ठीक है। तीसरी चीज क्या हो गई, निगमनात्मक। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको मैं क्या कर रहा हूं एक बार हाईलाइट कर देता हूं क्योंकि इसका विश्लेषण थोड़ा डिटेल में करेंगे। और आपके एनालॉजिकल जो होता है सादृश्यात्मक, इसका सरल मतलब ये समझो कि उदाहरण देकर के प्रैक्टिकल अप्रोच में काम करना, कोई बहुत ज्यादा टफ नहीं है। सिंपल फंडा मैंने आप लोगों को बता दिया है। देखिए ये सारे के सारे प्लेटो के स्टाइल हैं। तो द्वंद्वात्मक क्या होता है आपको पता चल गया। इसके साथ में ऐतिहासिक दृष्टिकोण, विश्लेषणात्मक, स्वदेशात्मक, निगमनात्मक और सादृश्यात्मक। अब जो बात जो हमने रख दिया था बाकी, भाई साहब आप तो यहीं रह जाओ यार, जो बाकी हमने रख दिया था हम उसको कवर करने की बात अब करते हैं। रिमेनिंग क्या था? रिमेनिंग था डिडक्टिव मेथड। इसको थोड़ा सा समझिए सर। देखिए निगमनात्मक पद्धति क्या होती है। निगमनात्मक पद्धति का सिंपल एक बात होता है। <coughs> निगमनात्मक पद्धति का उद्देश्य क्या होता है, हम क्या करते हैं, देखो निगमनात्मक में पहले कोई फिलॉसफी लेते हैं, पहले क्या ले लेते हैं, कोई दर्शन ले लेते हैं। दर्शन को हम विचार भी कह सकते हैं कि ऐसा होना चाहिए। निश्चित सिद्धांत हमने ले लिया, एक विचार बना लिया। अब फिर क्या होता है, उस सिद्धांत को आधारभूत मान लिया और फिर इस सिद्धांत को मान करके, दर्शन को, विचार को मान करके हम क्या लेते हैं, फिर इससे कंक्लूजन निकालते हैं, निष्कर्ष निकालते हैं। जैसे सपोज कीजिए हमने कहा कि आ, माता पिता का सम्मान करना चाहिए। बहुत एग्जाम्पल दे रहा हूं, ध्यान से सुनना, बहुत प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है। माँ बाप का सम्मान करना चाहिए, तो माँ बाप का सम्मान करना चाहिए, ये तो दर्शन हो गया, फिलॉसफी हो गई, हाँ, एक सिद्धांत हो गया, एक रूल हो गया, पहले ले लिया। अब फिर हम ये बताएंगे कि क्यों लेना चाहिए, उसके निष्कर्ष, उसके लाभ क्या हैं। या तो क्या होता, पहले हम कहते हैं माँ बाप ने हमें जन्म दिया, ठीक बात है, माँ बाप ने हमें पढ़ाया, ठीक बात है, माँ बाप हमारा पालन पोषण करते हैं, ठीक बात है, माँ बाप हमारी रक्षा करते हैं, ठीक बात है, माँ बाप हमारी मन सारी ज़रूरतें पूरी करते हैं, ठीक बात है, हाँ तो इसलिए हमें उनका सम्मान करना चाहिए। बात समझो, पहले आपने क्या निकालते, चार पॉइंट निकालते कि माँ बाप का सम्मान क्यों करना चाहिए, फिर आप सेटिस्फाई हो जाते तो एक निष्कर्ष निकलता कि सम्मान करना चाहिए। ये होती है आपकी आगमनात्मक पद्धति, इंडक्टिव मेथड। बात समझिएगा, ये कौन सी पद्धति हो गई, इंडक्टिव मेथड हो गई। अब इंडक्टिव मेथड तो समझ में आ गया, लेकिन यहां क्या हो गया, पहले हमने क्या कह दिया कि मां बाप का सम्मान करना चाहिए, फिर बताया क्यों, क्योंकि वो हमारा पालन पोषण करते हैं, क्यों, क्योंकि वो हमें पढ़ाते हैं, वो हमें रक्षा करते हैं।
कारण आगमनात्मक पद्धति इंडक्टिव मेथड में कारण पहले होंगे, निष्कर्ष पहले होंगे, उसके बाद में हम सिद्धांत पे जाएंगे या दर्शन पे जाएंगे। यहां मूल दर्शन पहले होगा, फिर उससे निष्कर्ष निकाले जाएंगे। बात समझ में आ गई तो थम्स अप बनता है भैया, बात समझ में आ गई तो थम्स अप बनता है। ठीक बात है। सामान्य से विशिष्ट, बिल्कुल जनरल टू पर्टिकुलर, ठीक है, इसकी थ्योरी लिखी जाती है इंडक्टिव के लिए, ये लाइन लिख लीजिएगा, जनरल टू सामान्य से विशिष्ट की ओर, जनरल टू पर्टिकुलर। ये थ्योरी है, ये सिद्धांत है किसका? ये सिद्धांत है निगमनात्मक पद्धति का। बात समझ में आ रही है? तो ये सारे की सारी दर्शन, ये विचार इसके थे। अब एक बात आप लोगों को और बताता हूं जो थोड़ा सा बताने से रह गई, बताने से ये रह गई कि जो द्वंद्वात्मक पद्धति है, डायलेक्टिक मेथड है, ये जो डायलेक्टिक मेथड है, द्वंद्वात्मक पद्धति है, इसके लिए पूछा गया कि सर आप द्वंद्वात्मक पद्धति से क्या अपेक्षा रखते हैं। प्लेटो से सवाल हुआ, द्वंद्वात्मक पद्धति से क्या समस्या रखते हैं आप, द्वंद्वात्मक पद्धति को क्यों अपनाना चाहते हैं भाई, ऐसा क्या कारण है कि आपको डायलेक्टिक मेथड काम कर रहा है। आ, रचना तिवारी कह रही हैं कि सर नहीं समझ। रचना एक बार आप रिपीट कर लेना डियर, बहुत इजीली एक्सप्लेन किया है। इंडक्टिव और डिडक्टिव मेथड होता है, नि-, नियम निकाल के निष्कर्ष पे जाना या निष्कर्ष निकाल के नियमों पे आना, बस बहुत सरल है, कोई टफ नहीं है। देखिएगा, पहला कहा कि आप क्या चाहते हो, तो इसने कहा कि जो डिडक्टिव सॉरी जो हमारा डायलेक्टिक मेथड है, यानी जो हमारा द्वंद्वात्मक, जो द्वंद्वात्मक पद्धति है, उससे हमें क्या चाहिए, ट्रुथ चाहिए या सत्य चाहिए। हमको सत्य की आकांक्षा है, सत्य हम चाहते हैं, लेकिन तीन काम करने हैं सर ट्रुथ के साथ में। ध्यान रखना, ये सवाल पूछा गया है और असर्शन रीजन बेस्ड सवाल आ सकते हैं। मैं आज भी प्लस क्लास में बोल रहा था कि आप लोग देखिए प्रीवियस कुछ क्वेश्चंस में से कि किस तरीके से पढ़ने पढ़ाने का पैटर्न बदलना पड़ेगा, क्योंकि NTA NET ने सवालों की प्रकृति को ही पूरा बदल दिया है। बात समझ रहे हैं? तो यहां पे इसने कहा कि हमको सत्य के साथ में तीन प्रयोग करने हैं सर, क्या चाहते हो? पहला तो कहा कि मैं एनालिसिस ऑफ ट्रुथ, पहला काम क्या करना है? द्वंद्वात्मक पद्धति का उद्देश्य क्या है? सत्य। सत्य क्या क्या? पहला एनालिसिस ऑफ ट्रुथ, सत्य का अन्वेषण पहली प्राथमिकता द्वंद्वात्मक पद्धति की। साहब ठीक है। आ, उसके बाद दूसरा क्या करोगे? इस उन्होंने कहा कि सत्य की अभिव्यक्ति। दूसरा काम क्या करना है? प्लेटो का कथन है यह, सत्य की अभिव्यक्ति, एक्सप्रेशन ऑफ ट्रुथ। समझ आ रही है बात? एक्सप्रेशन ऑफ ट्रुथ। और इससे भी अगर एक कदम हम आगे बढ़ जाएं तो उसके बाद में क्या करना रहेगा? एक्सप्रेशन और इसका पब्लिसिटी भी, प्रचार भी मानेंगे। और तीसरी बात क्या होगी? हम धीरे धीरे आगे बढ़ के सत्य की परिभाषा, यानी हम ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे, सत्य खोज लेंगे, सत्य क्या होता है। क्या हो गया? डेफिनेशन ऑफ ट्रुथ, सत्य की परिभाषा। तो बात यहां से समझ में आ गई थी, बात समझ में आ गई है कि डायलेक्टिव मेथड, द्वंद्वात्मक पद्धति का उद्देश्य क्या है। प्लेटो का मूल उद्देश्य ही सत्य की खोज था, ध्यान रहे, और सत्य की खोज के लिए पद्धतियां अपना रहा था। गाइस एक बार शेयर करो फटाफट और वीडियो लाइक करो भाई, ठीक है, पसंद आए तो। तो सत्य की खोज के लिए वो द्वंद्वात्मक पद्धति अपनाता है, लेकिन सत्य को क्या चाहता है? अंतिम तो है कि वो सत्य की परिभाषा देना चाहता है, ट्रुथ की डेफिनेशन देना चाहता है, कि यूनिवर्सल ट्रुथ को खोजना चाहता है। तो देख लीजिए द्वंद्वात्मक पद्धति के तीन लक्ष्य समझ में आ गए। <clears throat> सर यहीं से अब हमारे सामने प्लेटो के जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्क्स में से मैंने आपको कुछ नाम बताए थे ना, जो उनके टेक्स्ट थे, उसमें तो सबसे जो पॉपुलर ये रहा रिपब्लिक। इस रिपब्लिक को हमें समझना है, रिपब्लिक क्या कहता है और फिर उसके आइडियाज हमें किस रूप में आगे बढ़ाते हैं। तो प्लेटो की इस रिपब्लिक को देख करके सिंपल आपको एक बात समझनी है, देखिएगा रिपब्लिक क्या है? टेक्स्ट है। किसने लिखा? प्लेटो ने लिखा। आप इसके बारे में एक दो बातें जान लीजिए, इंपॉर्टेंट है, वही आपके काम की रहेंगे। अगर कोई पूछ ले कि द रिपब्लिक जो विषय है, जो रिपब्लिक जो बुक है, उसकी विषय वस्तु क्या है, उसका कोर क्या है, किस तरीके से ये जो बुक है वो काम करती है और किसके बारे में लिखा है, तो ध्यान रहे एक तरह से ये क्या है, ये एक विश्वकोश है, एक इंसाइक्लोपीडिया है, लाइक महाभारत। और इसकी तुलना किससे की गई है? महाभारत से तुलना की जाती है इसकी, क्योंकि महाभारत में भी पॉलिटिक्स भी है, इकोनॉमिक्स भी है, उसमें ज्योग्राफी भी है, उसमें धर्म भी है, उसमें दर्शन भी है। तो वैसे ही ये एक एनसाइक्लोपीडिया है, महाभारत से इसमें कंपेयर हम करते हैं। इसके अंदर economics, history, philosophy, political science, sociology, administration, जो आपको समझना है वो सारे के सारे विषय यहां पे दिए गए हैं। ये रिपब्लिक की खास बात है, रिपब्लिक में कोई एक विषय, विविध एक विषय नहीं है ऐसा कि जिसमें आपको ये दिया जाए, लेकिन जो मेनली इसमें सबसे मेन उठ करके आता है द रिपब्लिक में, सबसे मेन है इसका एथिक्स या नीति शास्त्र। इसलिए जब कभी भी एथिक्स की स्टडी होती है उसमें प्लेटो को पढ़ा जाता है। प्लेटो इसके अंदर आता ही आता है। प्लेटो तो रिपब्लिक के बारे में बता दिया। अब अगर हम बात करें प्लेटो की थ्योरी की, प्लेटो के सिद्धांतों की, तो मेनली तीन सिद्धांत दिए गए हैं सर। एक सिद्धांत है उसका आदर्श राज्य का सिद्धांत, दूसरा सिद्धांत दिया गया है एजुकेशन मतलब शिक्षा, तीसरी बात ये बोलता है जस्टिस यानी न्याय के लेके इसके विचार हैं, और चौथी चीज देता है साम्यवाद या कम्युनिज्म। यही तो है, कुछ बच रहा है तो बताओ। प्लेटो की चार थ्योरी पढ़नी होती है, आदर्श राज्य का सिद्धांत, शिक्षा का सिद्धांत, जस्टिस और साम्यवाद। ये चारों सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम ओरिएंटेड हैं। अब आप मुझे बताइए कि कौन सी चीज आप लोगों को समझ में यहां तक की आ गई हो तो बताओ। प्लेटो के जस्टिस हो गया, एजुकेशन हो गई, न्याय हो गया, और इसके अलावा इसका जो कम्युनिज्म की थ्योरी है वो हमने बता दी। हाँ, एक एक रह गया ना, आदर्श राज्य से भी पहले फिलोसोफर किंग, दार्शनिक राजा का सिद्धांत। वैसे वो आदर्श राज्य में आ जाएगा लेकिन अलग कर देते हैं। ये पांच चीजें, ये पांच अंगुलियां हैं जो हमें किसने दी है? हमें दी है प्लेटो ने। Philosopher king, ideal state, education, justice and communication. ये सिद्धांत साहब दिए हैं प्लेटो महाराज ने, और इनके पांचों सिद्धांतों को हम करेंगे कौन सी क्लास में? कल वाली क्लास में। तो यहां तक जिनको समझ में आया, जिनको समझ में आया वो एक बार थम्स अप करके बताएं कि सर समझ में आ गया। ठीक है, ये एप्पल थ्योरी, केव थ्योरी वगैरह सब समझा दूंगा, इन पांचों में तो कवर होगी, कहीं बाहर जाके तो कवर होगी नहीं। तो भाई ध्यान से सुन लीजिए, जिन लोगों को, जिन लोगों को मेरे साथ में कंपैरेटिव पॉलिटिक्स पढ़नी है, कंपैरेटिव की क्लास चल रही है, आज पहली क्लास हुई है, बच्चों के एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया है। आप भी अगर परेशान हैं और सिंसियरली पढ़ना चाहते हैं तो कल सुबह नौ बजे, ठीक है, नाइन ए एम पे बेटा प्लस क्लास शुरू हो रही है। और रेफरल कोड आप लोगों को पता होना चाहिए, क्या रेफरल कोड है? रेफरल कोड है पारेख टेन। टाइमिंग बता दी है, फीस बता दी है। कोशिश करें कि प्लस और आइकॉनिक में से आइकॉनिक को चूज करें और बारह महीने की रेफरल कोड लगाने के बाद तेईस हजार रुपए फीस लगेगी, जिसमें पर्सनल गाइडेंस भी आपको मिल जाएगा। ठीक है सर। और बाकी अगर आप नॉर्मल लेते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन, तेरह हजार सात सौ पचास फीस है बारह महीने की, बीस हजार चौबीस महीने की। डिस्काउंट के बाद में बारह हजार तीन सौ पिचहत्तर रुपए की फीस है आपकी बारह महीने और अट्ठारह हजार की चौबीस महीने। तो पढ़ के मजा आया हो तो political science का सिंगल फंडा चलता है भैया, वन मैन आर्मी, दस के दस यूनिट मेरे साथ में कवर होंगे, दमदार शानदार होंगे। और जिन लोगों को पढ़ना है, अब एमसीक्यू की क्लास मेरे साथ में पढ़नी है तो ध्यान से सुन लीजिए। एमसीक्यू के लिए आप लोग मेरे से जुड़ेंगे, मेरे साथ में आएंगे रात को नौ बजे, ठीक है सर। तो नाइन पीएम पे I will available with MCQ on the same channel. Practice makes the man perfect. जो जितना बढ़िया अभ्यास करेगा वो राज करेगा। तो बात रही इतनी, अब मुलाकात करते हैं आप लोगों से <clears throat> कल शाम को। फिर देखो, अच्छा शेड्यूल पूरा सुन लो आप। आप बोलोगे सर आपका कंप्लीट शेड्यूल बता दो, तो कंप्लीट शेड्यूल बता देते हैं आप लोगों को, देख लो। पहली क्लास नाइन ए एम, ये है हमारी प्लस क्लास। उसके बाद में इलेवन थर्टी ए एम से हमारी है यूट्यूब पे एम के सीरीज है, मसनो सीरीज है, किसके लिए? पेपर वन के लिए, ठीक है। इसके बाद में आप लोगों से मुलाकात करेंगे बारह बज के तीस मिनट पे, बारह बज के तीस मिनट पे होना है प्यारे साथियों स्पेशल सेशन। मैं स्पेशल सेशन सिर्फ और सिर्फ Political Science के ही लेता हूं, तो जो लोग Political Science स्पेशल में पढ़ना चाह रहे हैं वो पारिक टेन रेफरल कोड यूज करके अनलॉक करा लीजिएगा प्लान को, फ्री होता है अगर आप नए हैं तो, ठीक है। साढ़े बारह बजे के बाद में आप लोगों से मुलाकात होगी चार बजे, ठीक है, फोर पी एम, वही यूट्यूब पे और मस्ट नो सीरीज में। ये पेपर टू की मस्ट नो सीरीज रहेगी। और उसके बाद में फाइनली, उसके बाद में फाइनली हम आपको मिलेंगे रात को नौ बजे, ठीक है सर, रात को नौ बजे इसी चैनल पे। और क्या रहेगा हमारा एमसीक्यू, किसके लिए, पेपर टू के लिए। तो आप देख लो पेपर टू को मैं कितना टाइम दे रहा हूं। अब आप लोगों को यहां पे आ, एक जयंत महोदय हैं, कह रहे हैं कि सर क्लास पे ध्यान दीजिए। भाई हम तो क्लास पे ही ध्यान दे रहे हैं यार, पूरी क्लास करा दी, अब मैं कितना बता, तुम अभी तो आए हो, पढ़ा के मैंने पूरा दिया, ठीक है, तो अब क्या कर सकते हैं। तो कोई बात नहीं भाई, आ, तुम्हें नहीं पसंद आया तो देख लो कोई और टीचर पढ़ाने वाले मिल जाएंगे, बढ़िया पढ़ लो। यहाँ पे जैसा पढ़ा रहा हूँ वैसा मैं पढ़ा रहा हूँ, बाकी बाकी बच्चे बता देंगे उनको पढ़ के कैसा लगा। तो ये हमारा शेड्यूल हो गया, ये पूरा का पूरा शेड्यूल आप नोट डाउन कर लेना, इसके अकॉर्डिंग आप क्लास में मेरे साथ में आ जाइएगा। तो प्यारे साथियों स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइड में हट रहा हूं, और स्क्रीनशॉट लेकर के और क्लास को हम फिर वाइंड अप करते हैं, ठीक है। चलिए धन्यवाद, thank you very much for joining me guys. एकदम पॉजिटिव रहिए, मस्त रहिए। कल शाम को फिर चार बजे इसी टाइम पे, बाकी शेड्यूल आपको मिल ही गया है, अपने पूरे शेड्यूल में बरकरार रहिए और Political Science के लिए परेशान होने की जरूरत आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। Thank you very much, let's crack it, have a nice day, bye bye.